हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे अगर आप भी स्लाई सीखकर लाइफ में कुछ करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है जिसमें आज हम आपको सिखाएंगे पैन प्लाजो ब्राना सबसे असान तरीका सबसे असान सब्द सके और आपको सीख सकें तो यहाँ देखेंए यहाँ हमारा फैबरी का क्लोथ है जो कि हमारा दो मिटर का है तो इसको हम इस तरह से चार में फोल्ड करेंग है अब हम उपर से इसका फाल्द कपड़ा कटिंग करके निकाल देंगे यहां देखिए हमने उपर से इसका फाल्द कपड़ा कटिंग करके निकाल दिया हमारे इस प्लाजो क्या मेजर्मेंट है हमारे इस प्लाजो का मेजर्मेंट है लंबाई है इसकी 36 और कमर है इसकी 39 और ह इसका 33 इंच और आसन है इसका 13 मोरी है इसकी 17 इंच तो यह हमारा मेजर्मेंट है तो इसके लिए उपर से हम यहां धाई इंच पर निशान लगाएंगे इधर से और इधर से भी हम धाई इंच पर निशान लगाएंगे यह देखिए और फिर इस निशान से हम इस निशान को म निशान लगाएंगे तो इसकी लंबाई है 36 इंच तो हम यहां 36 इंच पर निशान लगाएंगे यह देखिए इस तरह से और इधर से भी हम 36 इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से यह देखिए तो हम यह निशान लगा लिया अब इस निशान से इस चार्ष निशान को हम मिला देंगे और फिर मोरी का नाप लगाएंगे हम तो मोरी हमारी स्टरा इंच तो सट्रा का यदा ठान क Espry Ic इंच पर निशान लगा लिया है अब हम उपर इसका मेजरमेंट देंगे हम इसका नाप देंगे तो आशन है हमारे इसका 8.3 इंच तो हम इसको 8 ही लेंगे तो हम यहां से 8 ही इंच में 3 इंच एक्टर डालेंगे तो हमने 3 इंच एक्टर डालेंगे तो यहां हमारा हो गया 11 इंच तो 11 इंच पर हमीं उपर यहां निशान लगाएंगे और 11 इंच ही हम यहां नीचे निशान लगाएंगे इस तरह से और यहां से हम 2 इंच एक्टर लेंगे और फिर इस निशान को इस निशान से मिला देंगे जो कि हमने मिला दिया है अब हम इसको गुलाई देंगे तो गुलाई देने के लिए यहां देखिए हमने यहां गुलाई दे दिया है और देखे कितनी finishing से यहां गुलाई आई है और अब हम इसको मिला देंगे इस निशान से उपर के इस निशान से तो आपको भी इस तरह से मिला लेना है तो यहाँ देखिए हमने इसको मिला लिया है अब इस निशान से आधा इंच मार्जन छोड़ते हुए हम इसी कटिंग करेंगे यहाँ आधा इंच हमारा इसके दबाव में जाएगा तो हम इसको दबाव मिलाने के लिए हम एक फाल्ट करेंगे कर रहे हैं यहाँ देखिए इस तरह से हम चावर लेयर फ्रेंट particles एक साथ है हम चावर लेयर को एक करते हैं क्योंकि पैंट में आगे और पीछे का पल्ला बिल्कुल बरावर होता है तो इसी तरह से हम कटिंग करते हैं यहां देखिए friends हमने इसको cutting तो यहां देखिए friends हमने प्लाजो की cutting कर लिया और नीचे एक खुटका देंगे यहां पर इस तरह से अगर आपको इस कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप comment box में हम से पूछ सकते हैं तो यहां देखिए friends हमने इसको cutting कर रहे हैं और नीचे से हम दो इंच भी फालत लखेंगे इस पर क्योंकि हमारा यहां नीचे फोल्ड होगा अब हम इसकी stitching करेंगे यहां से हम इसकी stitching करेंगे इस तरह से friends तो friends य से हम इसकी stitching करेंगे तो आपको यह करके दिखाते हैं या देखिए या देखिए हमने इसकी stitching कर लिये आपको भी इस तरह से स्कों स्टीचिंग कर लिए अब हम साइडों से इस पर लगाएंगे पर नीचे मोरी पर भी हम यहां से इस तरह से इसको फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे इस पर जो की बिल्कुल परफेक्ट हमारा प्लाजो बन करके त्यार होगा तो हम इसको तो इसकी स्टीचिंग हम आपको मसीन पर दिखाएंगे तो चलिए मसीन के उपर चलते हैं तो यहाँ देखे फ्रेंट्स हम इसको स्टिचिंग करेंगे यहां से इसकी स्लाई करेंगे फ्रेंट्स अगर आप इसी तरह से पैंट प्लाजो बनाएंगे तो आप एक बारे में ही पैंट प्लाजो बना सकते हैं तो यहाँ देखे फ्रेंट्स हम इस प्लाजो लगा रहे हैं 17 इंच तो 17 इंच का आदा होता है 18 इंच तो हम 18 इंच पर यहाँ पर निसान लगाएंगे और शलाई करेंगे आप जब भी साइडों में प्लाजों या पैंट पर शलाई करें तो इस बात का ध्यान रखें कि आप प्लाजों को हलका इस तरह से खेज कर सलाई कीज़ेगा अगर आप इस तरह से सलाई खेज करेंगे कपड़े को तो आपके कपड़ों में कभी सलवटे नहीं आएगी जो की ज़्यादा लोगों की शिकायत होती है कि उनके पैंट प्लाजों में दिक्कत आती है सलवटे आती हैं, तो अगर आप इस तरह से प्लाजो या पैंट बनाएंगे तो आपका सलवट बिल्कुल भी नहीं आएगा फ्रेंड्स अब हम प्लाजो का कमर बनाएंगे, तो प्लाजो का कमर बनाने के लिए हमारा कमर का नाप है इसका 29 इंच तो 29 इंच में हम 4 इंच कम करेंगे तो हमारा होता है 25 इंच तो 25 इंच हमारे यहां त्यार रहेगा तो यहां देखिए हमारा 25 इंच का यहां लाश्टिक त्यार है अब हम इसको उपर कमर पर लगाएंगे लाश्टिक को तो यहाँ देखे किस तरह से लगाते हैं इस लाश्टी को अगर आप हमारे इस पताई तरीके से बनाएंगे तो आप एक बार में ही लाश्टी लगाना सीख सकते हैं और हमने ऐसा ही पहले भी कई सारे वीडियो बनाई हुई है आप चाहे तो उनको भी जाकर देख सकते हैं तो यहाँ देखे फ्रेंड्स हम यहाँ इलाश्टी कितने अच्छे से लगा रहे हैं आपको भी इसी सरसे यहाँ इलाश्टी लगाना है अगर आपको इस वीडियो में कोई दिक्कत आ रही हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करके जरू बताएं जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आगे के लिए हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाते हैं तो अपना सपोर्ड दिखाएं लाइक करें शब्सक्राइब करें और वीडियो को का बैल प्टेंट जरू ओन करें जिससे हमारी आगे आने वाली वीडियो की लोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती है तो यहाँ देखें फ्रेंट्स हमने प्लाजो का इलास्टिक लगा लिया है और यहाँ कितना खुब शुरत दिखा यहाँ देखिए अब हम इसको खेज कर इसका कपड़ा पूरे इलास्टिक में आपस में बिचा देंगे पूरे में बिचा दिया है अब हम इस पर एक सलाई मारेंगे ताकि यह कपड़ा इधर उधर ना हो और एक जगहा पर यहाँ बैस जाए कपड़ा तो हम इस पर पूरे में सलाई मार लेते हैं यहाँ देखिए इस तरह से अगर आपको हमारी यह वीडियो थोड़ी से भी अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमें जोरू बताएं जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो लाने का प्रयाश करते हैं हम और अच्छे से काम करते हैं कि आप पर लिए और अच्छी वीडियो ला सकें और आप कुछ वैल्यू दे सकें जिसमें आपका साथ हमारे लिए बहुत ही जरूरी है आपका साथ आपका प्यार धन्यवाद